नमस्ते, आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं। आपके पार्टनर की करंट फीलिंग क्या है, वो क्या कुछ सोच रहे हैं आपको लेकर, इस बारे में आज हम रीडिंग करने वाले हैं। अपने पार्टनर के ऊपर आपको फोकस करना है। हम जानने की कोशिश करते हैं कि वो क्या सोच रहे हैं। सबसे पहले मैं बता दूं कि ये जो आपके पर्सन ना, वो अपनी फीलिंग्स को बहुत छुपाते हैं, ठीक है। वो आपको कुछ बताते ही नहीं हैं। हमेशा इस इंसान ने अपनी फीलिंग्स को छुपाया है। मनमुटाव तो दिख रहा है गाइस मुझे, कोई किसी से बात नहीं कर रहा है, सब गुमसुम सा है। ना आप उस इंसान से बात कर रहे हो, ना वो इंसान आपसे बात कर रहा है। आपके पर्सन और आप दोनों कभी ऐसी जगह पर घूमने गए थे क्या जहाँ पर पानी हो, बीच पर या किसी छोटी नदी पर? हो सकता है कहीं नदी पर घूमने गए हो या बीच पर घूमने गए हो, ऐसे वाइब्स यहाँ पर हैं। तो वो जो बातें हैं जो आप दोनों घूमने के लिए गए थे उस दिन, वो सारी बातें आपके पार्टनर की नज़रों के सामने से जा रही हैं। वो बहुत मिस कर रहे हैं उन बातों को। उस दिन जो कुछ भी घटित हुआ था आप दोनों के बीच में, उस इंसान को सब कुछ याद आ रहा है। बटरफ्लाइज दिख रहे हो आजकल आपको, ऐसा हो सकता है या आपके पार्टनर को बटरफ्लाइज दिख रहे हो। और अगर आपको बटरफ्लाइज दिख रहे हो तो ये बहुत ही अच्छी बात है, रीयूनियन होने वाला है, ठीक है। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि बहुत सारा वक्त बीत गया है, ठीक है। वक्त एक बटरफ्लाई की तरह उड़ कर चला गया है, बहुत दिन हो गए आप एक दूसरे से मिले ही नहीं हो, ना आप दोनों के बीच में कोई बातचीत हो रही है। आप चाहते हो उस इंसान से बात करना। गाइस यहाँ पर बहुत मनमुटाव दिख रहे हैं। हो सकता है कि आपका भी मन खट्टा हो गया है और इस पर्सन का भी ऐसी कुछ बातें हुई है कि आप दोनों एक दूसरे से नाराज़ हो। आपके पर्सन रात को जागते हैं, आपके बारे में बहुत सोचते हैं। अ, हो सकता है कि इस इंसान के परिवार के बहुत सपने हैं इस इंसान को लेकर कि ये इंसान बड़ा आदमी बनेगा, बहुत कुछ अचीव करेगा, घर वालों का नाम रोशन करेगा। बहुत सपने देख रखे हैं इस इंसान के परिवार वालों ने, और ये इंसान अपने घर वालों के सपने पूरे करना चाहता है। हो सकता है इंसान फिर अपने करियर के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा है, क्योंकि उसको अपने आप को साबित करना है, अपने आप घर वालों को दिखाना चाहता है कि उनके घर वालों ने जो कुछ भी सपने उनके लिए देख रखे थे तो वो सपने उनके पूरे करके दिखाएंगे आपके पार्टनर। आपके पार्टनर बहुत अकेले पड़ गए हैं, इस इंसान को किसी का सपोर्ट नहीं है, ठीक है। और वो इंसान अचानक से आपको बहुत याद करते हैं। जब भी उस इंसान को ऐसा लगता है कि आप उनके साथ होने चाहिए, ये इंसान बहुत इमोशनल हो जाता है गाइस, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है। और फिर उस इंसान को ऐसा लगता है कि बस अभी के अभी आप दोनों की मुलाकात होनी चाहिए। इस इंसान की ज़रूरत बन गए हो आप। आपको याद करना मतलब एक एडिक्शन सा हो गया इस इंसान को। स्पेशली जब ये रात में अकेले होते तो आपको बहुत याद करते हैं। काली रात जैसे ही शुरू होती है तो ये इंसान बहुत ज़्यादा मिस करने लगता है आपको। और उस इंसान को ऐसा लगता है कि आपके जैसा प्यार ना किसी ने उस, उससे किया है और ना करेगा।
अपने दिल की बात रखना चाहता है आपके सामने। आप में से बहुत लोग यहाँ पर लॉन्ग डिस्टेंस में मुझे दिखाई दे रहे हो, आपके पार्टनर लॉन्ग डिस्टेंस में है, ठीक है। ये इंसान हो सकता है कि इस इंसान के जो डिसीजन है वो कभी कायम नहीं रहते हैं, ठीक है। पल पल में इस इंसान के डिसीजन बदलते हैं। बहुत ज़्यादा इस इंसान का दिमाग ओवर थिंकिंग करने में लग जाता है। ओवर थिंकिंग, सोचना और जो गलतफहमियां हैं आपके बारे में उसके बारे में सोचते हैं। आपने जो अच्छाई की है इस इंसान के लिए वो सारी बातें सोचते हैं। आपने कितना प्यार किया है वो इस इंसान को अच्छी तरह से याद है। आप में से कुछ लोग इस इंसान को मैनिफेस्ट कर रहे हो डेफिनेटली। बहुत ज़्यादा ये आपका रियूनियन जल्दी होने वाला है, क्योंकि जो भी लोग यहाँ पर मैनिफेस्ट कर रहे हैं ये आपका मैनिफेस्टेशन वर्क करने वाला है गाइज। बहुत ब्यूटीफुल, आप बहुत पॉजिटिव सोच रहे हो और जो लोग नेगेटिव सोच रहे हो उनको ज़रूरत है पॉजिटिव सोचने की। जितना ज़्यादा आप पॉजिटिव सोचोगे उतने जल्दी आप इस इंसान को अपने लाइफ में वापस पाओगे। जो सोचोगे, जो चाहोगे वही होगा। आपके पर्सन किस्मत के बारे में बहुत सोचते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मे बी आपको भी ऐसा लगता है कि किस्मत का साथ नहीं मिल रहा है, भाग्य का साथ मिलता तो अच्छा होता, लेकिन आपके लिए गुड न्यूज़ है कि भाग्य आपको साथ ज़रूर देगा, ठीक है। आपके पार्टनर आपके पास वापस ज़रूर आएंगे और वो अपनी सारे दिल की बातें भी जाहिर करेंगे आपसे, क्योंकि वो इंसान खुद परेशान है। वो इंसान तो आपको हमेशा अपने पास रखना चाहता है, बहुत संभाल के रखना चाहता है। आप उस इंसान के लिए बहुत कीमती बन गए हो। उस इंसान को पता है कि आपके जैसा पार्टनर मिलना, वो इंसान अपने आप को बहुत खुशनसीब मानते हैं कि उनको आप मिले हो। यहाँ पर शादीशुदा लोग भी हैं, ठीक है। शादी होने के बावजूद भी आप एक दूसरे के साथ नहीं रहते हो। मे बी ये इंसान कुछ कमाना चाहता है, कुछ हासिल करना चाहता है, अपने आप को साबित करना चाहता है। मे बी इस इंसान को आपको जो खुशियाँ देनी है उस इंसान को बहुत ज़्यादा ऐसी ज़िम्मेदारी लगती है कि आपको हर चीज़ वो देना चाहते हैं शादी के बाद, और इसलिए भी वो बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, अपने फाइनेंस पर बहुत फोकस कर रहे हैं। ऐसे भी कुछ लोगों के लिए हो सकता है। आपने देखा होगा कि इंसान ना आजकल, अगर आपने इस इंसान को कभी देखा है, दूर से भी देखा हो या फ़ोटोज़ में देखा हो, तो आपको एक बात महसूस होगी कि ये इंसान बहुत सैड, बहुत ज़्यादा सैड रह रहा है। तो ये इंसान बहुत सैड फील करता है। मतलब उस इंसान के चेहरे पर वो पहले जैसी हंसी, वो मुस्कान अब जैसे कि गायब हो चुकी है। वो इंसान बहुत सैड रहता है आजकल, क्योंकि उस इंसान को आपसे दूर रहना गवारा नहीं है। आप उस इंसान की ज़रूरत बन चुके हो और वो इंसान आपको वापस पाना चाहते हैं। में से कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनका धर्म अलग है और ये पर्सन बड़ी द्विधा परिस्थिति में पड़ गए हैं कि अब वो क्या करें। हो सकता है कि अगर आप दोनों का धर्म अलग है तो बहुत मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा, समाज से लड़ना पड़ेगा, घर वालों से लड़ना पड़ेगा। तो एक ये भी मुसीबत यहाँ पर दिखाई दे रही है कुछ लोगों के लिए कि पार्टनर जो कुछ भी प्रॉब्लम थे उस इंसान के लाइफ में, ठीक है, अब तक ये इंसान आपसे दूर दूर भाग रहा था, अब तक ये इंसान आपके कॉल नहीं उठा रहा था, आपके मैसेज के रिप्लाई नहीं दे रहा था या आपके या आपको ब्लॉक कर दिया था। ये इंसान सिर्फ आपसे दूर भाग रहा था, लेकिन अब इसके आगे आप देखोगे कि इंसान कुछ ना कुछ ऐसे हिंट आपको दे रहा है कि वो आपको कितना चाहता है। वो चाहे कोई स्टेटस रख दे आपके लिए, और चाहे कुछ अपने दोस्तों के थ्रू आप तक मैसेज सेंड करे, कुछ ना कुछ इंसान ऐसा करेगा कि वो आपको दिखा देंगे कि उनको आपकी कितनी ज़रूरत है, आप उनको अपनी लाइफ में वापस चाहिए। कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसी मजबूरी दिखाई दे रही कि आपके घर वाले नहीं चाहते हैं, ठीक है, और ये इंसान आपको दुख नहीं देना चाहता। अगर आपके घर वाले आपको डांट रहे हैं तो इंसान बिल्कुल नहीं चाहता कि उनके लिए आपको कोई डांटे या आपको कुछ गलत शब्द कहे कोई। ऐसे भी लोग यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। मे बी इस इंसान के लिए आपने घर में बहुत डांट खाई है, मे बी अपने माँ की मार भी खाई है, तो ये इंसान नहीं चाहते कि ये बदसलूकी आपके साथ हो उस इंसान के लिए। एक ये भी वजह मुझे दिखाई दे रही है कि इंसान बहुत ज़्यादा दूर रहा है आपसे। अब हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगी, लेकिन यहाँ पर ऐसे भी लोग हैं कि आपको अपने खुद के घर में ही बहुत तकलीफ़ हो रही है इस इंसान की वजह से, बहुत ताने मिल रहे हैं। हो सकता है जो कुछ आपने गलती नहीं भी की है तो आपको वो भुगतना पड़ रहा है। ऐसे भी लोग यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं कि इस इंसान की वजह से आपको बहुत तकलीफ़ों का सामना करना पड़ रहा है। अगर आपको ऐसा लगता है कि इंसान आपको याद नहीं करता है तो ये आप गलत सोच रहे हो, क्योंकि इस इंसान के पास आपकी एक एक याद है। वो आपको बहुत मिस करते हैं और वो आपकी यादों को संभाल के रखना चाहते हैं। ना वो आपकी यादों को खोना चाहते हैं, ना वो आपको खोना चाहते हैं। आपके पर्सन अपने खुद के पर्सनल हीलिंग पर भी बहुत ध्यान दे रहे हैं, अपने आप को हील करने की बहुत कोशिश कर रहे हैं, अपने आप को शांत रखने की बहुत कोशिश कर रहे हैं। मे बी इस इंसान को बहुत गुस्सा आ रहा था, आप दोनों में जो सिचुएशन है, जो हालात बन गए हैं उसके ऊपर बहुत गुस्सा आ रहा था, जिसकी वजह से हालात बन गए हैं उस चीज़ पर बहुत गुस्सा आ रहा था, चाहे वो घर वाले हो, चाहे करियर हो, जो कुछ भी हो, चाहे फाइनेंस हो। तो ये इंसान चाहता है वो जल्द से जल्द निपटाना और जल्द से जल्द आपके पास वापस आना और अपने आप को हील करने की कोशिश आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। आपके पर्सन जल्द से जल्द आपके पास आना चाहते हैं और जो भी पुराने दिन थे, वो जो रोमांटिक लम्हे आपने साथ में बिताए हैं, उन लम्हों को इंसान फिर से जीना चाहता है। उस इंसान की चाहत है आपके साथ वो लम्हे फिर से बिताना चाहते हैं। अटैचमेंट बहुत ज़्यादा है, आपकी तरफ से भी अटैचमेंट बहुत ज़्यादा है और आपके पार्टनर की तरफ से भी। मे बी इमोशनली कोडिपेंडेंसी, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिपेंड हो गए हो आप इस इंसान के ऊपर और बैलेंस हो नहीं पा रहा था। आपके पार्टनर अपनी मजबूरी में, अपनी जो कुछ भी ज़िंदगी के प्रॉब्लम है उसमें उलझे हुए थे और आप होकर इस इंसान का इंतज़ार कर रहे थे। ऐसे बहुत दिनों से हो रहा है और आप भी चुप हो, आपको जस्टिस चाहिए लेकिन फिर भी आप बात नहीं कर पा रहे हो, आप बोल नहीं पा रहे हो, इस इंसान तक अपने दिल की बात आप पहुंचा नहीं पा रहे हो। मे बी सारे रास्ते ही बंद हैं। आपको जस्टिस चाहिए लेकिन आप कैसे मांगोगे? ब्लॉक कर दिया होगा, बात नहीं कर रहे हैं, कॉल नहीं उठाते हैं, ऐसे कुछ हालत मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो बहुत ही ज़्यादा ओवर थिंकिंग आपके पर्सन कर रहे हैं आपके लिए।
Ten of pentacles, completion. यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि जैसे मैंने बोला था ना, फैमिली की तरफ से कुछ इश्यू है, या तो आपकी फैमिली की तरफ से या इस इंसान की फैमिली की तरफ से है, और वो पर्सन अपनी फैमिली को मनाना चाहते हैं, वो आपको सारी खुशियाँ देना चाहते हैं। कंप्लीशन उस इंसान को आपके साथ ही फील होता है, आपके बिना, आपके बिना वो इंसान खुद को कंप्लीट फील नहीं करता है गाइस, ठीक है। इतने सारे नहीं चाहिए हमें। ओके, तो यहाँ पर टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन है राशि, और आपके पर्सन तो शादी का ख्याल इस इंसान के दिमाग में चल रहे हैं, स्टेबिलिटी लेकर आना चाहते हैं। फाइव ऑफ वॉन्ड्स, डेफिनेटली यहाँ पर बहुत मनमुटाव, मैंने पहले बोला कि बहुत ज़्यादा मनमुटाव है, और अभी भी आपके पार्टनर उन जो कुछ भी झगड़े हैं वो भूले नहीं हैं, वो सारे याद है, लेकिन वो प्यार बहुत करते हैं। यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी दिल है, यहाँ पर भी दिल है, दोनों भी एक दूसरे से प्यार बहुत करते हो, उसके बावजूद दोनों भी एक दूसरे से झगड़े भी बहुत करते हो। मे बी ऐसे कुछ बातें हैं कि आपने भी इस इंसान को बहुत कुछ बोला है और इस इंसान ने भी, और दोनों भी एक दूसरे के बिना रह नहीं पा रहे हो। राशि है एरीज, लियो, सैजिटेरियस। देखो हर्मिट का मोड है, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं। वो इंसान आपको नहीं भूलना चाहता और वो इंसान ना ही आपको खोना चाहता है। वो इंसान बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहा है आपके लिए, ठीक है। द हर्मिट का मोड है यहाँ पर। अब आपके एनर्जी देख लेते हैं। वर्गो राशि हो सकती है उनकी, तो अपनी गलतियों पर सोच रहे हैं आपके पर्सन। अब तक वो शायद आपको ब्लेम कर रहे थे या आपको समझ नहीं पा रहे थे, लेकिन वो इंसान अब खुद की गलतियों पर सोच रहा है और ये आपकी फीलिंग्स है। आप शादी करना चाहते हो ना, फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। आप इस इंसान को भूलने के लिए तैयार नहीं हो। आपकी नज़र में इंसान बहुत कीमती है। जैसे पहली बार इस इंसान ने आपको प्रपोज़ किया था, आप चाहते हो ये इंसान आपको वैसे प्रपोज़ करे। आप चाहते हो कि ये इंसान आपकी नज़र में जो डायमंड है, जो हीरा है, वो आपका हीरा आपको मिल जाए। कप्स, ना भूले हो आप इस इंसान को और ना ही आपने प्यार करना छोड़ा है। आप इस इंसान को बहुत चाहते हो और बहुत प्यार करते हो आज भी। राशि है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी। और एट ऑफ कॉइन्स रिवर्स। आपको ऐसा लगता है कि इस इंसान ने कभी भी आपके लिए कुछ एफर्ट नहीं किए हैं। आपको लगता है कि इसने एफर्ट करने चाहिए, इसने कॉल करना चाहिए, मैसेज करना चाहिए, लेकिन ये इंसान है कि आपके लिए कोई एफर्ट नहीं कर रहा है, ऐसा आपको लगता है और इस बात से आप बड़े नाराज़ हो। आपको ऐसा लगता है कि आपने इतना प्यार किया इस इंसान से और ये इंसान आपको कमिटमेंट नहीं दे रहा है। आप शादी करना चाहते हो, आप कमिटमेंट चाहते हो, तो आपको ऐसा लगता है कि इतना प्यार करने के बावजूद ये इंसान आपसे दूर चला गया और इसने कभी भी आपके लिए कोई एफर्ट नहीं डाले हैं। इस बात का आपको बहुत दुख है गाइज। और बॉटम में सिक्स ऑफ सोर्स, हो सकता है आप लॉन्ग डिस्टेंस में हो, ठीक है।
आप चाहते हो इंसान जल्द से जल्द ट्रैवल करके वापस आए, या आप खुद ट्रैवल करके इस इंसान को मिलने के लिए जाना चाहते हो, ओके। या तो आप चाहते हो कि आप दोनों के बीच में जो इमोशनली डिस्टेंस आया है वो ख़त्म हो जाए, ये दूरियां मिट जाए और आप दोनों एक हो जाए। बहुत ज़्यादा आप पसंद करते हो इस इंसान को। राशि है लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई। सबसे पहले तो आपको थोड़ा मेडिटेट करने की आवश्यकता है गाइस, ठीक है। आप सही से डिसीजन नहीं ले पा रहे हो अपने लाइफ में, ओके। ये जो भी पेन है इसमें से आपको बाहर निकलना है डेफिनेटली। यहाँ पर 90% लोग ऐसे हैं जिनका बहुत बुरी तरह से ब्रेकअप हुआ है और ये ब्रेकअप आपके लिए बहुत पेनफुल रहा है और आपको इस दुख से बाहर निकलना होगा। नंबर 9 आपके लिए कुछ खास हो सकता है। तो इस दर्द से अपने आप को निकालने के लिए आप खुद को हील करो। मे बी इसीलिए यहाँ पर हर्मिट का कार्ड आया है कि आपके पर्सन, देखो यहाँ पर हर्मिट है ना, आपके पर्सन चाहते हैं जो उन्होंने जो कुछ भी गलतियाँ की हैं वो अब अपनी गलतियों के ऊपर सोच रहे हैं और इसलिए और यहाँ पर है ब्रोकन हार्ट, आपका दिल तोड़ा है इस इंसान ने, वो चाहे कोई भी बात हो। द टेम्पल पाथ आपके लिए बताया जा रहा है कि आपको ना जितना ज़्यादा आप स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ते हो उतना ही आपको सुकून मिलेगा। कार्ड नीचे गिर गया है। पहले से आप बहुत स्पिरिचुअल हो, ठीक है। हो सकता है कि आप किसी मंदिर में जा रहे हो, बहुत ज़्यादा प्रार्थनाएं कर रहे हो भगवान को, मैनिफेस्ट कर रहे हो, लॉ ऑफ अट्रैक्शन को अप्लाई कर रहे हो, ऐसे हो सकता है। बहुत ज़्यादा एनजाइटी से आप गुजर रहे हो। नंबर 18 आपके लिए कुछ खास हो सकता है, नंबर 12 कुछ खास हो सकता है, ठीक है। तो देखो इस टूटे हुए दिल से बहुत आपको दर्द मिला है, तकलीफ मिली है, एनजाइटी से आप गुजर रहे हो। अब कोशिश करो अपने आप को स्पिरिचुअलिटी की तरफ लेकर जाने की। जितना ज़्यादा आप स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाओगे उतने ही आपको सुकून आएगा और इस दर्द से आप खुद को हील कर पाओगे गाइस। ये जो दर्द है और इसकी वजह से ये जो तकलीफ हो रही है, मतलब सरदर्द सा बन गया है आपको, एक कसक सी उठी है आपके मन में। उस दर्द को आप भूल नहीं पा रहे हो, उस तकलीफ से अपने आप को निकाल नहीं पा रहे हो। कोशिश आप कर सकते हो गाइस, निकलना ही पड़ेगा आपको इस दर्द से, ये ज़रूरी हो गया है आपके लिए, ओके।
आपके पार्टनर की हॉबी पता है क्या है? आपको हग करना, आपको बाहों में भरना, उनकी फेवरेट हॉबी है ये, बहुत ही खूबसूरत। और यहाँ पर हैं आपके पर्सन आपसे कहते हैं कि उनके दिल में एक खाली जगह थी जहाँ पर आप रहते थे, और यहाँ पर आपकी पर्सन आपको बोल रहे हैं I love you and that's the beginning and end of everything. आपका प्यार ही है। वो पर्सन पुरानी चीज़ों को भूल कर आगे बढ़ना चाहते हैं, एक न्यू बिगनिंग चाहते हैं। जो भी आप दोनों के बीच में जो टफ साइकिल थी, क्योंकि मैंने बोला कि वो अपने आप को हील करना चाहते हैं, वो आपको भी इस दर्द से निकालना चाहते हैं, तो आपके पर्सन चाहते हैं एक न्यू बिगनिंग। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। अगर पसंद आती है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।